जो खाने के शौकीन होंगे वो इस रेसिपी को ज़रूर पसंद करेंगे। एकदम न्यू रेसिपी है, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा।
तो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत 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 अच्छे होंगे। तो मेरे इस वीडियो को भी आप लोग बहुत प्यार दीजिएगा। तो आज मैंने बनाया है एकदम फिश करी जैसा उड़द के दाल की सब्ज़ी, जो आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। जो खाने के शौकीन होंगे उनको तो खाना पसंद आता ही है। तो ज़्यादा टाइम मैं नहीं लूँगी, तो चलिए शुरू करते हैं उड़द की दाल की सब्ज़ी बनाना।
तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ उड़द के दाल ले लिए हैं। उड़द के दाल में हम पा, पानी डाल देंगे। इसको धो लेंगे अच्छे से। अब इस उड़द की दाल को ओवरनाइट के लिए हम फूलने के लिए रख देते हैं, इसको ढककर।
तो उड़द के दाल देखिए फूल गए हैं, मैंने रात भर इसको भिगोया था। तो अब इसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं जार में। तो मैं इसमें पानी ज़रा से भी नहीं डालूँगी, जितने पानी बचेंगे मैं उसको निकाल लूँगी। तो इसमें पानी नहीं डालना है, सूखा ही पीसना है। इसमें थोड़े लहसुन डालने हैं, अदरक डालना है एक इंच करीब, एक हरा मिर्चा। इसको हम जार में पीस लेते हैं। देखिए इस तरह पिसाएगा, आ, पानी नहीं रहेगा, वो रात भर का सूखा है तो अच्छे से वो पानी सोख लिया है, इसके लिए पानी नहीं डालना है इस दाल में। तो जार में हम पानी डाल के धो के इसको किनारे कर लेते हैं। अब इसको भी ढक के हम रख देते हैं। आ, अब हम आते हैं गैस की तरफ। तो मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है सरसों का तेल। सरसों के तेल जब अच्छे से हो जाएंगे तो मैं अपने हिसाब से सरसों का तेल डाल रही हूँ, आप लोग अपने से हिसाब से डाल लीजिएगा। जब सरसों के तेल हो जाएंगे तो इसमें डालेंगे हम पचफोरन। पचफोरन चटकने लगेगा तो इसके बाद हम कटे हुए, बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे। तो फ्रेंड बहुत अच्छी सब्ज़ी लगती है, एक बार आप लोग भी बनाइएगा। तो यहाँ मैं जब से आई हूँ तो <laughs> पहली बार बना रही हूँ, लेकिन बहुत टेस्टी बनी थी सब्ज़ी। ससुराल में तो अक्सर बनाती थी। अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो आप लोग पेस्ट डालना है तो डाल दीजिएगा। मैं घिसा हुआ अदरक और लहसुन रखी थी तो मैं वही डालूँगी, घस घिसा हुआ अदरक लहसुन। तो इसको भी इस प्याज में हम फ्राई कर लेंगे। तो अच्छे से इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो मैं बता रही थी ससुराल में मैं बहुत बनाती थी, इनको बहुत पसंद है ये सब्ज़ी। तो आ, तो ये देखिए अब इसमें हम हींग हींग में डालना भूल गई थी, हींग आप स्टार्ट में ही डाल दीजिएगा। तो मैंने हींग डाल दिया है। आ, फिर इसको अच्छे से चला के अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले, जैसे कि धनिया वो हल्दी पाउडर और लाल मिर्चा पाउडर, और इसके बाद हम डालेंगे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और ये है मीट मसाला। ये इस सब्ज़ी का सीक्रेट है, इसमें मीट मसाला डालिए, क्या गजब की टेस्ट आती है। तो आप चाहे तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, सब्ज़ी मसाला भी डाल सकता है। मैंने मीट मसाला डाला है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले जले नहीं और मसाले को भून लेंगे हम। भूनने के बाद देखिए इसके कलर अभी ही कितनी अच्छी आने लगी है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। टमाटर के साथ साथ हम डाल देंगे नमक। नमक अपने अनु आवश्यकता अनुसार डालिए जितना आप खाते हो। फिर इसमें हम थोड़ा पानी डाल के, ज़रा ही पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे ताकि मसाले न जले और टमाटर अच्छे से पक जाए। ठीक है? फिर इसको हम कवर करके तीन चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। लिड से मैंने कवर कर दिया है। तीन चार मिनट बाद अब हम चेक करेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। टमाटर भी एकदम गल गया है। एकदम अच्छे से मैश कर लेंगे। एकदम गाढ़ी ग्रेवी बहुत अच्छी लग रही थी और खुशबू तो इतनी अच्छी आ रही थी कि क्या कहूँ। तो सब टमाटर को भी मसाले में अच्छे से हम भून लेंगे। भूनने के बाद वो जो जार में मैंने पानी रखा था ना, जार धो के, अब जानते हैं हम लोग भारतीय महिला है, कुछ फेंकना नहीं चाहेंगे, अपना सामान नुकसान नहीं करना चाहेंगे। तो वो जार में जितने भी उड़द के दाल के पेस्ट पीसे हुए थे तो मैंने जार को धो के पानी इसी में डाल दिया है। तो इससे ग्रेवी भी गाढ़ी हो जाएगी ना तो फ़ायदा ही है। तो इसमें मैंने डाल के अब इसमें हम आवश्यकता अनुसार पानी डाल देंगे, जितना मेरी फैमिली के अनुसार मैंने डाल लिया है कि मेरा ये चल जाएगा। तो फिर इसको हम कवर करके तीन चार मिनट तक रख देंगे जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। अब आते हैं ये बैटर की तरफ़। तो उड़द की दाल के बैटर मैंने नमक लास्ट में डालना है तो मैंने लास्ट में नमक डाला है, डाल के अच्छे से इसको फेंट लिया है। यहाँ पे मैंने सादा पानी लिया है और इसको हाथों में लगा के देखिए ये ग्रेवी में उबाल भी आ गया है। जब उबलने लगे ग्रेवी तभी ये ट्रीट करिएगा। तो आ, मैंने हाथ में पानी लगा लिया है और ये बैटर ले लिया है, अच्छे से हाथों में फैला लिया है। अब इसको चाकू की मदद से आपको जिस शेप में काट के डालना है उस शेप में काट सकते हैं। तो मैं इस शेप पे डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे और मेरे हस्बैंड को ऐसे अच्छे लगते हैं। आप चाहे तो पकौड़ी की तरह भी डाल सकते हैं, आपसे नहीं होगा तो, लेकिन मुझसे तो हो जाता है तो मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो ये देखिए कितनी आसानी से बन जा रही है और ये इसमें घुलेगा भी नहीं, सब देखिए ऊपर आया जा रहा है, सब फ़िश की तरह एकदम तैर रहे हैं मसाले में, ग्रेवी में। तो ये देखिए इसी तरह मैं सारे बना लेती हूँ। क्या गजब का टेस्ट लग रहा था सब्ज़ी का। तो ऐसे ही मैं कर लेती हूँ। तो आ, तो घर में जब सब्ज़ी ना रहे या फिर सब्ज़ी रहे भी तो सब्ज़ी ना खाने का मन करे तो ऐसे कुछ बनाइए अलग से तो बहुत अच्छा लगता है। आ, और आ, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है दाल की पकौड़ी, दाल की सब्ज़ी, उड़द दाल की सब्ज़ी मेरी फैमिली को भी अच्छा लगता है। तो मैंने आज बनाया तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। तो आ, आ, अगर कभी आप ना खाए हों तो ज़रूर ट्राई मारिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। आ, मुझे तो लगता है कि बहुत कम ही लोग जानते होंगे कि ऐसी सब्ज़ी बनती भी है। सो फ्रेंड मैं इसको बीच बीच में हिलाती हिला रही हूँ। लगातार नहीं हिलाना है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएँगे। जो फ़िश के आकार का मैंने डाला है तो वो ख़राब हो जाएँगे।
सो फ्रेंड आज मेरी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनने वाली है। ये मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है ये सब्ज़ी। मैंने बहुत दिनों बाद बनाया है। मैं जब से यहाँ आई हूँ तब से पहली बार बनाया है ये सब्ज़ी। रोज़ सोचते थे कुछ ना कुछ बनाएँगे, लेकिन सब्ज़ी आ जाती थी तो नहीं बना पाती थी। तो आ, कल सब्ज़ी ये नहीं लाए थे तो मैंने सोचा आज मैं यही बनाऊँगी। तो ये देखिए ये पक रहा है इधर सब्ज़ी। बस पाँच मिनट और लगेंगे और ये पक जाएगी मेरी सब्ज़ी और वो इंतज़ार में बैठे हैं। <laughs> ठीक है तो सो फ्रेंड यहाँ पे मेरी सब्ज़ी तैयार हो गई है। इधर मैं रोटी बना रही हूँ और मैं धनिया छिड़कने जा रही हूँ। आइए देखिए, ये देखिए मेरी सब्ज़ी, इधर ला के दिखाइए। ये ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है ना। अब इस पे मैं थोड़ी धनिया छिड़क देती हूँ।
सो, मेरा चावल हो गया है, रोटी इधर हो रहा था, मतलब रोटी भी हो गया था, ये लास्ट रोटी था। तो चावल सब्जी रोटी मेरा हो गया है। तो फ्रेंड आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक का। तो आइए आप लोग भी खा लीजिए। ये मैंने चावल बनाया है, उड़द की दाल की सब्जी बनाई है और ये सलाद है और रोटी बनाया था, रोटी भी खा लीजिए। आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक का। अगर आप लोगों को ज़रा से भी ब्लॉग पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.